देखें ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हालकी हाल ही में 36 गड के सभी किसान खेती की और अग्रसर हो रहे हैं इतना ही नहीं राज्य के किसान में नई नई तकनीकों का भी प्रयोग करते नजर आ रहे हैं लेकिन पूरे शेत्र में खेती के जानकारी के लिए क्रिशी विद्याले तक नहीं है जिसके चलते ही 36 गड़ सरकार ने जिले में कृषी महाविद्याले खोलने की मंजूरी दे दी है जिस तरह से राज़ के किसान खेती में अपनी रुची दिखा रहे हैं उसे देख कर शेत्र में किसानों के जानकारी के लिए कृषी महाविद्याले होना काफी जरूरी है हालकि इस महाविद्याले की स्थापना के लिए पंचायत और ग्रामीर विकास मंत्री अजय चंद्रा करने आगे पढ़कर शासन इसतर पर पहल की है गौरतलब है कि राज में क्रिशी महाविध्याले की स्थापना होने के बाद इसमें किसानों को काफी फाइदा होने वाला है शेत्र के किसानों को इससे खेती करने में मदद मिलेगी और साथ ही यहां के किसान और नागरिकों को क्रेशी से जोड़ी पढ़ाई करने में भी आसानी हो जाएगी आपको बता दें कि इस महाविद्याले की स्थापना के बाद पारंपरिक तौर पर खेती करने वाले किसानों को भी खेती करने की नई तक्नीके सीखने को मिल जाएंगी हालक ही चालू वित्तिय साल 2018-19 के बजट में क्रेशी महाविद्याले खोलने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा स्वीक्रती प्रदान कर दी गई है